नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग एक का पांचवा पाठ अक्षरों का महत्व पढ़ाऊंगी। इसमें हमें अक्षरों की कहानी के बारे में बताया गया है कि अक्षरों की खोज कैसे हुई, उनका हमारे जीवन में क्या महत्व है। यह कहानी, यह पाठ गुणाकर मुले के द्वारा लिखा गया है और इन्होंने इस में, इस पाठ में लेखक ने अक्षरों का महत्व बताया है। तो आइए हम सब मिलकर पढ़ते हैं। अक्षरों का महत्व, अक्षरों की कहानी। यह पुस्तक अक्षरों से बनी है। आपकी पुस्तक में किससे बनी होती है? अक्षरों से ही बनी होती है। कोई भी वाक्य लिखते हैं वो अक्षरों से ही बनता है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी होती हैं। तरह तरह की पुस्तकें, तरह तरह के अक्षर। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं। हजारों पुस्तकें रोज छपती हैं। छपती हैं कि नहीं छपती? तरह तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज ही समाचार पत्र छपते हैं। हम कोई भी समाचार पत्र, न्यूज़पेपर देखते हैं तो वो किसके सहायता से बना होता है? अक्षरों की सहायता से ही तो छपता है। अक्षरों की सहायता से ही तो उसमें लेख लिखे जाते हैं। इन सब के मूल में है क्या? अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते। यदि आदमी अक्षरों को ना जानता तो आज इस दुनिया का क्या हो, हाल होता। कोई कह सकता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं? अक्षरों का ज्ञान हमें किसी ईश्वर से मिला है। देखो, ये शिकार का दृश्य है मध्य भारत का। इस पहले क्या था, जब अक्षरों की खोज नहीं हुई थी तो लोग कैसे करते थे? चित्रों के माध्यम से अपनी बात प्रकट करते थे। पुराने जमाने के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। पहले के ज़माने के लोग क्या सोचते थे कि अक्षरों की खोज किसने की है? ईश्वर ने। उनका ईश्वर पे अटूट विश्वास था। वे ईश्वर को क्या समझते थे? सर्वशक्तिमान। तो वो क्या सोचते थे कि अक्षरों की खोज भी किसने की है? ईश्वर ने की है। लेकिन आज आदमी को ये पता है कि अक्षरों की खोज किसने की है? ईश्वर ने नहीं की, स्वयं आदमी ने की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में और किस समय हुई। हमारी यह धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है। दो तीन अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज्य रहा।
आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया और धीरे धीरे उसका क्या हुआ? विकास हुआ। कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गाँव में बसना शुरू किया। तो आदमी ने गाँव में बसना कब शुरू किया? कोई दस हजार साल पहले। वह क्या करने लगा? खेती करने लगा गाँव में रहकर। तो उसके लिए क्या करता था? वह पत्थरों के औजारों का इस्तेमाल करता था। फिर उसने धीरे धीरे क्या किया? तांबे और कांसे के भी कांसे के भी औजार बनाए। प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पक्षियों, पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र। इन चित्र संकेतों से बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए। पहले क्या करता था आदमी, कैसे अपने भाव व्यक्त करता था? चित्र बनाकर, और फिर उसके बाद उनमें भाव संकेत के माध्यम से करता था। जैसे एक छोटे वृत्त के चहुं ओर चारों ओर किरणों की द्योतक रेखाएं खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था। जैसे एक गोला, छोटा सा वृत्त, वृत्त मीन्स गोला, गोले के चारों ओर एक बड़ी एक छोटी लाइनें खींच देते हैं ना, तो वो क्या बन जाती है? किरण, किरणें होती हैं सूर्य की, तो क्या बन जाता था? सूर्य का चित्र बन जाता था। बाद में यही चित्र ताप और धूप का द्योतक बन गया। बाद में ये चित्र कैसा बन गया? किसका द्योतक हो गया? किसका प्रतीक हो गया? ताप और धूप का। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तब जाकर काफी बाद में आदमी ने अक्षरों की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से 6000 साल हुए हैं, केवल 6000 साल। देखो, मध्य अमेरिका के ओजिब्वा आदिवासियों के चित्र, दाईं ओर से बाईं ओर को क्रमशः तूफान का देवता जो सारे आकाश को घेरता हुआ नगाड़ा, पंखों से सुशोभित नगाड़ा, द्रोण का कोआ और दवाखाने में आदमी। अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। आदमी अपने विचार और अपने हिसाब किताब को लिखकर रखने लगा। जब अक्षरों की खोज हो गई तो एक नए युग की शुरुआत हुई और आदमी अपने हिसाब किताब को क्या करने लगा? लिख कर रखने लगा। पहले तो लिखना उसको आता ही नहीं था, अक्षरों को ज्ञान ही नहीं था, तो वो अपने हिसाब किताब भी नहीं रख पाता था। अब क्या करा, अक्षरों की खोज के साथ ही वह अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिखे हुए लेख मिलने लग जाते हैं। जब हमें आदमी के लिखे हुए लेख मिले तभी से तो हम इतिहास का जानने लगे। इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से 6000 साल हुए हैं और उसके पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल यानी इतिहास के पहले का काल कहते हैं।
अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को ना जान पाते। हम यह ना जान पाते कि पिछले कुछ हजार सालों में आदमी किस प्रकार रहता था और क्या-क्या सोचता था, कौन-कौन राजा हुए इत्यादि। यदि हमें लेख ही नहीं मिलते तो हमें क्या पता चलता कि कौन हुआ, आदमी कैसे रहता था, क्या करता था, कौन राजा हुए। इन सब बातों का हमें ज्ञान नहीं होता। अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिखकर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी के ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी। अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले 6000 सालों में मानव जाति का तेजी से विकास हुआ। यह महत्व है अक्षरों का और उनसे बनी हुई लिपियों का। अतः हम सबको अक्षरों की कहानी मालूम होनी चाहिए। आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते या लिखते हैं वे कब बनाए गए, कहाँ बने और किसने बनाए, यह जानना जरूरी है भी। तो ये पाठ किसने लिखा है? गुणाकर मुले ने। तो बच्चों, आज हमने क्या जाना? अक्षरों की कहानी पढ़ी और अक्षरों के महत्व को जाना। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके अभ्यास प्रश्न करवाऊंगी। आप सब बच्चे घर पर इस पाठ को पढ़ेंगे। धन्यवाद।